हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो बहुत दिन से बहुत सारे लोगों के पास से मुझे रिक्वेस्ट आ रहा था कि ये जो मैंने एक video बनाया था mini LED driver kit के बारे में, जो कि मेरे हाथ में है, आप ये देख सकते हो। तो मैंने एक video के अंदर आप लोगों से वादा किया था कि ये जो mini LED driver kit है ये किस तरीके से बनाया गया है, इसका जो circuit diagram है मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा बहुत ही जल्द। तो मैंने इसके ऊपर video नहीं बना पाया था, फिर भी मेरे पास बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट आया है कि आप जल्दी से इसका जो circuit diagram है हमें बताइए किस तरीके से हम अपने घर पे ही बना सकते हूँ। तो फाइनली वो video आ चुका है जहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो circuit है किस तरीके से बनाया गया है और इसके अंदर कौन-कौन सा कंपोनेंट्स यूज़ किया गया है, मैं उसको डिटेल्स में आपको समझाऊंगा। उससे पहले अगर आप इस circuit के बारे में, इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज एप्लीकेशंस के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पे इसका पूरा एप्लीकेशन का video डाल के रखा हूँ, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। उसके बाद अगर आप इस किट को परचेस करना चाहते हो, खरीदना चाहते हो तो इस video के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिए। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिए। सबसे पहले देखिए दोस्तों, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ चार या पांच कंपोनेंट्स यूज किया गया है। यहाँ पे देख सकते हो ये एक दो तीन चार, सिर्फ चार ही इस्तेमाल किया गया है कंपोनेंट्स इस किट के अंदर। तो सबसे पहले हमारा जो एसी इनपुट हो रहा है 230 वोल्ट, यहाँ पे एक आईसी लगा हुआ है जो कि सेवन पिन का है और वो आईसी कितने नंबर का है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस आईसी का नंबर है P T four five five seven E, इसका नंबर है। नॉन आइसोलेटेड LED driver इस आईसी का नाम है। और इस आईसी लगभग 150 डिग्री तक जो टेम्परेचर है वो सहन कर सकता है। और इस आईसी को आप 24 से लेकर यानी कि मैक्सिमम 24 से 36 वाट तक काम कर सकता है इस LED driver जो आईसी है ये। तो उसी के हिसाब से अगर हम देखा जाए तो इस किट को आप 9 वाट से लेकर आप 36 वाट तक किसी भी एलईडी के अंदर ये इसको आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये हमारा 230 वोल्ट इनपुट हो रहा है। कहाँ पे देखिए, ये जो आईसी लगा हुआ है यहाँ पे छोटा सा, इस आईसी के जो एक नंबर पिन है और सेवन नंबर पिन है, यहाँ पे हमारा 230 वोल्ट एसी इनपुट हो रहा है, एसी इनपुट हो रहा है। उसके बाद यहाँ हमारा जो सिक्स नंबर पिन है और टू नंबर पिन है वो आपस में कनेक्टेड है। वो मुझे कैसे पता चला, यहाँ पे देख सकते हो पीछे के साइड ये जो आप छोटा सा लाइनिंग देख रहे हो, ये जो लाइनिंग है ये एक दो नंबर पिन और सिक्स नंबर पिन के आपस में कनेक्टेड किया हुआ है इस लाइन के ज़रिए। उसके बाद क्या है कि एक छोटा सा एकदम एसएमडी रेजिस्टेंस लगा हुआ है, आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए एक छोटा सा एसएमडी रेजिस्टेंस लगा हुआ है जिसके ऊपर लिखा है वन आर सिक्स, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो वन आर सिक्स लिखा हुआ है। इसका मतलब ये जो रेजिस्टेंस है, ये हमारा एक रेजिस्टेंस है, ये वन पॉइंट सिक्स ओम का ये हमारा रेजिस्टेंस है। उसके बाद तीसरे नंबर पे एक आपको छोटा सा ट्रांसफार्मर जैसा कुछ दिखेगा। ये बेसिकली एक कॉइल है जिसका दो लेग्स है, यानी कि देखिए इसके अंदर अगर आप अच्छे से ध्यान से देखोगे, इसका जो लेग्स है वो चार तो आपको दिख रहा है, वो सपोर्टिंग के लिए दिया गया है, लेकिन इसका जो आपस में जो कनेक्शन है वो दो लेग्स के जरिए ही आपस में कनेक्शन किया हुआ है। वो कैसे आप देखिए, यहाँ पे एक पिन आपको दिख रहे होंगे और आउटपुट के यहाँ पे एक पिन दिख रहे होंगे। इसका मतलब इसका जो दो लेग्स है वो इसको सपोर्टिंग करने के लिए दिया हुआ है और बाकी जो दो है वो काम के लिए। और आपको यहाँ पे देखने को भी मिलेगा एक ही जगह से ये किया हुआ है। उसके बाद ये जो हमारा देख रहे होंगे ये कॉयल, आपको आप इसको इंडक्टर भी बोल सकते हो। ये जो कॉयल है इस कॉयल का काम इस छोटा सा कॉयल के ज़रिए करेगा, यानी कि इसके अंदर ये जो हमारा इंडक्टर है वो कितने पाक घुमा हुआ है, वो 21 टन यानी कि 21 बार घुमा हुआ है इसके अंदर ये जो हमारा वायर है। उसके बाद हमारा एक छोटा सा कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो, जिसका वैल्यू है 400 वोल्ट 4.7 माइक्रोफैराड का। तो ये बेसिकली चार कंपोनेंट से ज़रिए ये हमारा इस LED driver kit को बनाया गया है। अगर आप अपने घर के अंदर भी इस तरीके से छोटा सा mini LED driver kit आप बना सकते हो तो ये जो Circuit आप देख रहे होंगे इस Circuit के ज़रिए बहुत ही आसानी से अपने घर पे ही बना सकते हो। लेकिन आपको ये जो आईसी है, ये आईसी मिलना मार्केट से बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अगर आपको कहीं पे भी ऑनलाइन मिल जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर ऑनलाइन नहीं मिलता है तो इसको तो आपको ऑनलाइन में कहीं पे भी नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपको ऑनलाइन पे ही मिलेगा, नहीं तो आपको खुद ही इसको डिज़ाइन करना पड़ेगा। और इसके अंदर का जो कनेक्शन है वो किस तरीके से किया गया है आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, क्योंकि इस नंबर का जो आईसी है ये सिर्फ और सिर्फ नॉन आइसोलेटेड LED driver के नाम पे आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे। लेकिन जब मैं इसका डेटा सेट निकाल के देखा तो इसके अंदर किस तरीके से जो डायग्राम है, इसके अंदर कौन कौन सा कंपोनेंट्स लगा हुआ है, ये कुछ नहीं explain किया है कंपनी वालों की तरफ से। इसलिए अगर आपको इस नंबर का आईसी आपको चाहिए तो आपको ऑनलाइन पे खोजना होगा। और ये इसका काफ़ी सारे वर्जन है, जैसे कि इस किट के अंदर P T four five five seven E लगा हुआ है तो आपको मार्केट से मिल जाएंगे। यहाँ पे P T four five five F मिल जाएंगे और भी बहुत सारे आपको अलग अलग वर्जन का ये मिल जाएंगे। लेकिन आपको ध्यान में रखना होगा कि इस आईसी के अंदर यानी कि इस किट के अंदर जो लगा हुआ था वो ई लगा हुआ था और इसका जो मैक्सिमम वर्किंग वोल्टेज है वो 600 वोल्ट तक ही काम करेगा। यानी कि अगर इसी के इसके अंदर अगर 600 वोल्ट के जो वर्किंग प्रोसेस होता है वो ये झेल सकता है और 150 डिग्री तक इसका जो हीट है वो झेल सकता है। और वाटेज की बात करें तो मैक्सिमम 24 से 36 वाट तक ये काम करेगा। तो आपको पता चल गया होगा कि ये जो छोटा सा mini LED driver kit है इसके अंदर जो Circuit diagram बना हुआ है वो किस तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया गया है।
और दोस्तों अगर आप चाहते हो कि अपने घर पे ही एक Mini LED driver kit को बनाना और इसके लिए आपको लोकल मार्केट पे कौन-कौन सा जो कंपोनेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी इसके ऊपर आप video देखना चाहते हो तो नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसके अंदर आप लिख दीजिए कि हमें चाहिए, तो मैं बहुत ही जल्द उसके ऊपर भी video बना दूंगा कि आपको 9 वाट यानी कि जो हमारा 9 वाट का एलईडी बल्ब होता है उसके लिए आपको कौन-कौन सा जो कंपोनेंट्स लगेगा, जो पॉलिएस्टर कैपेसिटर होता है, उसके बाद डायोड कौन सा होता है, उसके बाद 12 वाट के लिए, उसके बाद जितने भी छोटे-छोटे एलईडी बल्ब होता है हमें मार्केट से मिलते हैं 25 वाट तक, तो उसको चलाने के लिए हम घर पे ही किस तरीके से उसका circuit diagram बना के यानी कि छोटा सा किट बना के उसको चला सकता हूँ और घर पे ही ठीक कर सकता हूँ, इसके ऊपर video बन चुका है। लेकिन उसको मैं कल अपडेट करूँगा, यानी कि कल मैं अपने Channel पर पब्लिश करूँगा रात 8 बजे। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए उस video को देखने के लिए, बहुत ही मददगार साबित हो सकता है आपके लिए। अगर आप एक टेक्नीशियन हो फिर भी, अगर आप टेक्नीशियन नहीं हो फिर भी, अगर आपके घर के अंदर इस तरीके से छोटे-छोटे बल्ब है एलईडी और उस बल्ब को आप अपने हिसाब से खुद ही रिपेयर करना चाहते हो तो इस तरीके से जो एलईडी बल्ब को चला सकते हो अपने छोटा Mini LED driver kit के ज़रिए। तो ये जो Mini LED driver kit है इसका जो circuit diagram किस तरीके से काम करता है जो मैंने आप लोगों को बताया इस video के अंदर, इसका सारा इन्फॉर्मेशन अपने जो वेबसाइट है Deep Electronics lab dot com वहाँ पर मैं अपलोड कर दूंगा। चाहे तो आप हमारे वेबसाइट पे जाकर भी इस डायग्राम के बारे में आप जानकारी ले सकते हो। तो हमारा जो वेबसाइट का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर चाहते हो इस एलईडी किट को परचेस करना तो बहुत ही जल्द ये आएंगे हमारे स्टॉक पे, क्योंकि ये स्टॉक में आने के बाद ही 2-3 घंटे के अंदर ही ये ख़त्म हो जाता है। इसलिए बहुत सारे लोग कह रहा था कि आपके पास तो ये स्टॉक में नहीं है तो हम कैसे परचेस करेंगे। तो देखिए मैं जितने पीसेस भी लेके आता हूँ 2-3 घंटे के अंदर ही ये आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है, इसलिए फिर से हमें स्टॉक करने में बहुत ही देर हो जाता है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए इस किट को या कोई भी पार्ट्स को परचेस। तो इस video में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए wish you all the best.